हेलो एवरीवन, फिर से स्वागत है Metamorphosis में। और मैं आपको जो है प्रोनाउन की सीरीज़ इस समय चल रही है और प्रोनाउन की सीरीज़ में पिछली बार हम पाँच छः बड़े इंटरेस्टिंग से आपके लिए एरर्स लेके आए थे और इस बार भी उसी को आगे फॉलो कर रहा हूँ और पाँच छः सेंटेंस आपके लिए और बहुत बढ़िया लेके आ रहा हूँ जो पक्का कॉम्पिटिशन्स में आए हुए हैं और आते हैं और जिनको क्रैक करने में बहुत माइन्यूट सी जो है डिटेलिंग का पता होना चाहिए। तो चलते हैं आज के पहले सेंटेंस में। सो लेट अस स्टार्ट। आज का पहला सेंटेंस है I who is your father should be respected. I who is your father should be respected. अगर आप देखें यहाँ तो दो प्रोनाउन आपको दिख रहे हैं, एक आई दिख रहा है जो पर्सनल प्रोनाउन है, हु दिख रहा है जो इंटेरोगेटिव प्रोनाउन है। अब I who is your father is respected और शुड बी रिस्पेक्टेड में एक सीधे सीधे देखने में हमको बिल्कुल इसलिए इसकी पकड़ नहीं हो पाती क्योंकि ये बिल्कुल हम आम जिंदगी में बोलते हैं। कई बार इंग्लिश जो ग्रामर की पकड़ हमारे पास इसीलिए नहीं आ पाती क्योंकि आम जिंदगी में हम किसी सेंटेंस को इतना ज़्यादा बोल देते हैं कि हमें लगता है कि वही सही है। तो अगर आप गौर से देखें तो यहाँ पर जो सब्जेक्ट है आई है, ठीक है, और हु जो है वो भी आई के लिए ही यूज हो रहा है। तो जो वर्ब आएगी वो इज किसी भी हालत में नहीं हो सकता क्योंकि वो जो वर्ब है आई के साथ सिंपल वर्ब जो होती है वो एम होती है, ना कि इज। तो यहां पर आएगा I who am your father should be respected. Generally लोगों को लगता है कि एम बड़ा अजीब सा लग रहा है और यहाँ पर बिल्कुल मैच नहीं कर रहा। एक ये वाली चीज से भी बाहर आइए कि जम नहीं रहा है या मैच नहीं कर रहा है, ठीक है। तो ये इसलिए नहीं जमता है क्योंकि हमें अपने कंफर्ट लेवल में रहने की आदत हो गई है। तो जो सही सेंटेंस है एक्चुअली वो आ, हमको थोड़ा ऑड लगता है क्योंकि हमने इतनी बार गलत रिपीट किया है। तो ये हो जाएगा I who am your father should be respected. तो चलिए दूसरे सेंटेंस की ओर, और आज का दूसरा सेंटेंस आपके लिए जो है वो है the man standing beside the minister, the man standing beside the minister is a friend of me. अब यहां पर अगर देखें एक द मैन जो है यहां से स्टार्ट होता है और हमें जिससे प्रोनाउन एक ही यहां पर दिखता है और वो है मी। तो अगर आप देखें तो लास्ट में मी है और जनरली हमारा ये दिमाग इस तरीके से चलता है कि ऑब्जेक्टिव केस अगर रहेगा तो मी बिल्कुल सही है, लेकिन आपको सेंटेंस की मीनिंग को भी समझना होगा और सेंटेंस की मीनिंग जो दिखा रही है वो ओनरशिप दिखा रही है, रिलेशन दिखा रही है, और फ्रेंड ऑफ मी यानी कि वो रिलेटेड है उस फ्रेंड से। और जब प्रोनाउन मैंने बताया था, मैंने कहा था जैसे ही किसी चीज का कनेक्शन या रिलेशन किसी चीज से दिखाया जाता है तो पजेसिव केस होता है, और पजेसिव केस में आई का जो पजेसिव केस होता है वो या तो माई होता है या माइन होता है। अब क्योंकि यहां पर लास्ट में मी आया है और लास्ट में फिर उसके बाद फुल स्टॉप है, तो हम माई तो नहीं लगा सकते, लेकिन जो पजेसिव केस आएगा वो माइन आएगा। तो इसलिए ये सेंटेंस हो जाएगा कि The man standing beside the minister is a friend of mine. तो इस तरीके से दूसरा सेंटेंस हुआ। अब चलते हैं तीसरे सेंटेंस की ओर, और तीसरा बहुत इंपॉर्टेंट सेंटेंस है और वो है they invited my friend and I to tea. ये बहुत बार आया हुआ, they invited my friend and I to tea. यहां पर दे सब्जेक्ट का काम कर रहा है और दे आप जानते हैं प्रोनाउन है। माय फ्रेंड आया, उसके बाद आई आया, तो आई भी प्रोनाउन है। अब व्हेन दे से कि they invited my friend and, तो जैसे ही इनवाइटेड के बाद का जो हिस्सा है वो ऑब्जेक्टिव या ऑब्जेक्ट के केस में आ जाता है। तो माय फ्रेंड के बाद जब मैं आई रख रहा हूं तो आई मैंने सब्जेक्टिव केस रख दिया है। अगर आप प्रोनाउन के मेरे इनिशियल लेक्चर में जाएं तो पता चल जाएगा। तो आई का ऑब्जेक्टिव केस हमें रखना पड़ेगा और वो हो जाएगा they invited my friend and me to tea. तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे भी देखिएगा। उसके बाद एक बहुत अच्छा सेंटेंस है जो हम ज़्यादातर लोग गलत करते हैं और वो है मोहन मेड योर मेंशन। अब मैं आपसे एक बार अगर ये पूछूं इसका मीनिंग क्या है, जब भी मैंने स्टूडेंट से पूछा मोहन मेड योर मेंशन तो इसका मीनिंग क्या है, तो आप आश्चर्य करेंगे कि लोग कहने लगे स्टूडेंट कि मोहन ने तुम्हारा घर बनाया था। यहाँ mention M A N S I O N नहीं है, यहाँ पर है M E N T I O N. और कई बार इसको लोग इस तरीके से यूज करते हैं कि मोहन मेड योर मेंशन का मतलब होता है कि मोहन ने तुम्हारा जिक्र किया था या मोहन तुम्हारे बारे में बता रहा था। लेकिन आपको ये जान के आश्चर्य होगा कि मोहन ने तुम्हारा जिक्र किया था, ये इसको कहने के लिए सेंटेंस निहायत ही गलत सेंटेंस है और इसको सही करना पड़ेगा। तो मोहन मेड योर मेंशन की जगह होगा Mohan made a mention of you. आप इसको बहुत ध्यान से देखिएगा, Mohan made a mention of you, तो इसको सही से आपको देखना है। नेक्स्ट सेंटेंस में आते हैं और ये फिर से एक सेंटेंस है जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। It was being a cloudy day, it was being a cloudy day we stayed indoors. ये इतना शानदार सेंटेंस है जो ज्यादातर लोग गलत करके आते हैं। जब हम देखते हैं it was being a cloudy day we stayed indoors, तो हम देखते हैं कि हमने शुरू में ही वर्ब को यहां पर इन्वॉल्व कर लिया, was being a cloudy day, जबकि हमें कहना सिर्फ इतना था कि यह बादलों भरा दिन होने की वजह से। अब इसको हम सीधे सीधे वॉज बीइंग कहने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आपको पता है कि वो पैसिव फॉर्म हो जाती है और पैसिव फॉर्म कंटिन्यूअस के साथ ही हो जाती है, जो कि यहां पर बिल्कुल ऑड है। तो हमें ऐसे सेंटेंसेस में बहुत ख्याल रखना है कि हम इट वॉज बीइंग ना लगा के हम कहेंगे it being a cloudy day, बादलों भरा दिन होने की वजह से it being a cloudy day we stayed indoors, हम अंदर ही रुके या हम घर के अंदर ही रहे।
उसके बाद <clears throat> एक बहुत इंपॉर्टेंट जिसको जनरली लोग नहीं पकड़ पाते हैं लेकिन वो बहुत इंपॉर्टेंट है, और वो है we went to Naini Lake and enjoyed myself. हम जब इसको आम लड़का जिसने बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस नहीं की है या आम स्टूडेंट से पढ़ता है तो पकड़ नहीं पाता है। यहाँ पर अगर हम कहें वी एक प्रोनाउन है और माई सेल्फ प्रोनाउन है, आपको पता है रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन मैं बता चुका हूँ। तो अगर वी से स्टार्ट हुआ है we went to Naini Lake, तो जब इसका रिफ्लेक्सिव बनेगा, क्योंकि हम कह रहे हैं कि हम नैनी लेक गए और हमने वहां एंजॉय किया, तो हम अपने आप को ही रिफ्लेक्ट कर रहे हैं वहां पे, तो वी के साथ जो रिफ्लेक्सिव होगा आवर सेल्स होगा, ना कि माई सेल्फ। तो we went to Naini Lake and we enjoyed ourselves. और लास्ट सेंटेंस आज का ले रहा हूं कि he bought a beautiful pen, he bought a beautiful pen and gave the pen to his sister. ये सेंटेंस इतना बढ़िया है और आपका ये अंतिम सेंटेंस है तो इसको मैंने इसलिए रखा है, बहुत अच्छा सेंटेंस है, इसे डिस्कस करना चाहिए। देखिए इसका पूरा जो एरर है वो प्रोनाउन के अपने एग्जिस्टेंस का क्वेश्चन है। आपको पता है कि प्रोनाउन क्यों आया था, मैंने बताया था पहले लेक्चर। प्रोनाउन की इसलिए खोज हुई क्योंकि जब चीजें बार बार रिपीट हो रही थी तो उनकी जगह एक हमें सब्सटीट्यूट चाहिए था। तो यहां पर द पेन दो बार आ गया, तो वी बॉट अ पेन। अब the pen is very beautiful की जगह आप लगाएंगे इट इज ब्यूटीफुल, तो उसको आप इट से रिप्लेस करेंगे और इट के सारे यूसेजेस मैं बता चुका हूं आपसे। तो ये थे आज के सात आठ सेंटेंस और आशा करता हूं आपको पसंद आए होंगे। और जुड़े रहिए, लाइक एंड सब्सक्राइब करते रहिए, पूरी सीरीज बनेगी और इसके बाद आपको कुछ करने की जरूरत नहीं, सिर्फ प्रैक्टिस करने की जरूरत है। और जो ग्रामर के नए बैच से जुड़ना चाहते हैं वो कांटेक्ट करें मुझे, और ऐसे ही लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए। और किसी भी एज ग्रुप से आप इनको शेयर कर सकते हैं। अगर आप बच्चों को भी सिखाएं घर के, तो शुरू से ही उनकी ग्रामर में बहुत स्ट्रॉन्ग कमांड होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you very much.